कुछ लोग बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं लव बर्ड्स के अंदर, कोई क्रिकेट खेल रहा है, कोई हॉकी खेल रहा है, कोई स्नूकर खेल रहा है। आपको पता है ये बड़े ब्रीडर्स एंजॉय क्यों कर रहे हैं? ये एंजॉय इसलिए कर रहे हैं क्योंकि लव बर्ड जो है ना इनका साइड बिजनेस था, और इन्होंने आपको ये बताया कि 19 ग्रेड के ऑफिसर की जितनी सैलरी होती है गवर्नमेंट जॉब में, उससे बेहतर है कि लव बर्ड रख लो। ऐसा उल्टा पुल्टा इररेलेवेंट कंपैरिजन करवाना अच्छी बात नहीं होती। लव बर्ड में माशाल्लाह काम भी है, कारोबार भी है, बिकते भी हैं, बहुत अच्छा, सबको पता है ये बात। लेकिन इसको कंपेयर करवाना किसी जॉब के साथ, और खुदा न ख्वास्ता कोई अपनी जॉब छोड़ के इसमें आ जाए, फिर आप मुझे एक सवाल का जवाब दो कि क्या लव बर्ड पे आप मंथली बेसिस पे डिपेंड कर सकते हो? आप सोच सकते हो कि लव बर्ड आपको मंथली कितने पैसे दे सकता है, कम से कम या ज़्यादा से ज़्यादा? नहीं पता भाई, कोई पता नहीं है। मंथली वो बहुत ही ज़्यादा दे दे, आप रातों रात अमीर बन जाएँ। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको मंथली क्या साल में भी बहुत कम पैसे बचते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी स्ट्रेटजीज डिफरेंट है, हर बंदे का माइंड अलग अलग है। किसी को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, किसी को थोड़ा होता है, किसी को कम होता है, किसी को नुकसान हो जाता है, ठीक है, हर चीज़ साथ साथ चलती है। तो ये बिज़नेस बहुत अच्छा है, आ, इसमें पैसा भी है, सब है इसके अंदर। लेकिन ऐसा गंदा कंपैरिजन करवाना, किसी को ये बोलना कि गवर्नमेंट जॉब 19 ग्रेड की वो बेकार है, लव बर्ड जो है वो सही है, ये इस तरह नहीं करना चाहिए। इलॉजिकल सी बात है। लव बर्ड एक बिज़नेस है, एक हॉबी है, उसको आप 19 ग्रेड ऑफिसर की सैलरी से आप कंपेयर करवा रहे हो, तो आप अगले को क्या मैसेज दे रहे हो? जो बच्चे जो हैं वो गवर्नमेंट ऑफिसर के लिए अप्लाई करते हैं सीएसएस के लिए, वो पागल हैं, वो लव बर्ड क्यों नहीं ले रहे? जो लोग सीएसएस में जाते हैं वो इम्तिहान क्यों दे रहे हैं सीएसएस का? आगे लव बर्ड में इम्तिहान दे दें अपना। भाई ये माशाल्लाह बहुत अच्छा काम है इसके अंदर, लेकिन ये परिंदा है एक, ठीक है, कभी कभार बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाता है, कभी नहीं भी होता। इससे आप अपना मंथली किचन सोच सकते हो कि मेरा मंथली किचन डिपेंड करवाऊँ मैं लव बर्ड के ऊपर, कि लव बर्ड से महीने का कुछ आएगा तो ही मैं खाना खा पाऊँगा। नहीं हो, सवाल ही पैदा नहीं होता भाई। और जो अपॉर्चुनिस्ट हैं, आपने देखा ज़रा सा डन फेलो का रेट ज़रा सा मामूली सा ऊपर नीचे हुआ, जो कि इकोनॉमिकली हुआ, उस पर कैसे उन्होंने डाइवर्ट कर दिया, किस तरह से डाइवर्ट किया उन्होंने, कोशिश की कि किसी तरीके से, क्योंकि उनके पास अब ज़ाहिर है कोई चारा ही नहीं था। अब वो उन्होंने नेगेटिवली डाइवर्ट कर रहे थे कि रेड आई और ब्लैक आई के ऊपर आ रहे थे, तो वहाँ पर भी मैंने उसको हाईलाइट किया कि भाई albino black eye, red eye, creamino, डैकिनो, ये तो बिल्कुल सही से बिक रहा है, क्योंकि वो तो कमर्शियल बर्ड्स हैं, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार, वो तो अभी भी इस वक्त भी बिक रहा है। अभी हम बात कर रहे हैं, हो सकता है कोई बेच रहा हो, कोई ख़रीद रहा हो। तो सिर्फ डन फेलो की प्राइस ज़रा मामूली सी आगे पीछे होने से आप देख रहे हैं कितनी ज़बरदस्त तरीके से कोई अपना माइंड इस्तेमाल करके किस तरह डाइवर्ट करवाने की कोशिश करता है और ये इम्पैक्ट डालता है कि देखो लव बर्ड में प्रॉब्लम हो रहा है और ये ऐसे हो रहा है और ये यूँ हो रहा है, सिर्फ किस लिए कि भाई तेरा डन फेलो जो है वो थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हुआ है, अब वो उस चीज़ को आप डाइवर्ट कर रहे हो। तो ये यहाँ पे इसी तरह ही काम होते हैं। मैंने तो यही देखा, बचपन मेरा गुजर गया भाई। कोई बंदा बेचारा दुकान भी लगाता है ना तो उसको ये पंचायतें देखनी पड़ती हैं, ठीक है। मेरा एक दोस्त है, उसने ख़ुद मुझे ये बात बताई कि वो लोग बेसिकली सालन का जो होटल है ना वो खोल रहे थे, तो उनके बराबर में कोई बंदा था जो रोटियां लगाता था। उसने बोला कि यार सालन का होटल ना यहाँ नहीं खोलो, ठीक है। उसने उन्होंने कहा भाई हम हमने दुकान ले ली है किराए पे, हम जो मर्ज़ी करें, तुम्हारा इसमें क्या लेना देना है यार, हम जो मर्ज़ी करें, आपका क्या वास्ता है इस चीज़ के अंदर। तो वो बंदा कहने लगा मैंने तुम्हें समझा दिया है, दूसरी बार मैं नहीं बोलूँगा। अब आप अंदाज़ा लगाओ, ये यहाँ पर जहाँ मैं हूँ इस वक्त, ये यहाँ की बात है, और ये सब जगह ऐसी चलता है, दुनिया ऐसी चलती है। हर चीज़ के साथ कोई ना कोई नेगेटिविटी माफिया जुड़ा हुआ होता है जो आपके सर पे आप सवार हो जाएगा। और आजकल पढ़ा लिखा दौर है तो इस तरह उसको टैकल किया जाता है। गरीब की चीज़ ख़राब करवा दी जाती है अमीर वाली चीज़ को अच्छा बनाने के लिए। आपके जो बर्ड हैं, ओपलाइंस जो थे, किधर गए ओपलाइन? तुमने किधर फेंक दिए अपने ओपलाइन? अच्छे खासे खूबसूरत बर्ड थे, छोड़ दिए, ठीक है। ये छोड़, एक चीज़ अभी आप सीखते ही थे, अभी हम सीखे ही हैं अल्बाइनो रेड आई के बच्चे किस तरह बचते हैं, माशाल्लाह से हमने बचा भी लिए, हमने फसल खड़ी कर दी पूरी की पूरी, ठीक है, सब कुछ हमने कर दिया। तो आगे से किसी ने बोला ये तो ऐसे ही है, डन फेलो अच्छा है, डन फेलो में बहुत स्कोप है, ये तो ऐसे ही है, अल्बाइनो रेड आई को आप ख़त्म करो भाई, पेल फेलो की तरफ आओ, पेल फेलो की तरफ आओ। यार अल्लाह के बंदे, आपने अभी अल्बाइनो रेड आई के बारे में बता के सिखाया, हमने सीखा, हम उस पर काम करने ही लगे, और जब हमें मौका आया उस चीज़ को अवेल करने का, आप उधर डन फेलो की बात कर रहे हैं। और अब वो होश इतने बौखला गए जब डन फेलो ज़रा सा आगे पीछे हुआ। यार अभी टाइम देखो ना, आप कैसे कोई पंद्रह लाख रुपए में ले लेगा जाके, ज़रा सा डन फेलो आगे पीछे हुआ तो कैसे गुस्से में आके उन्होंने ऐसा इम्पैक्ट दिया कि जैसे कोई मतलब दुनिया रुकने लगी है। भाई गैस के बिजली के बिल, ठीक है, आप जाके देखो क्या हो रहा है, पूरा हशर नशर मचा हुआ है पेट्रोल की प्राइसेस। अगर आपको कोई स्टैंड ही लेना है तो कभी उस पर स्टैंड लिया आज तक? पता नहीं कैसे ऊल जलूल चीज़ें मैं देख रहा हूँ, इररेलेवेंट। ये सब होता है, यकीन करें मैं मजाक नहीं कर रहा, तालीम की बात ही नहीं कर रहा मैं, ये सब होता है तरबियत की कमी की वजह से कि हमें पता ही नहीं चल रहा कि कौन हमें किधर डाइवर्ट कर रहा है, किस तरह से हमें एज अ रिमोट कंट्रोल के तौर पे आ, मतलब कि स्विच कर दिया जाता है, उधर कर लो, इधर कर लो, यूं कर लो। अब वो भाई का मैं बता रहा था, सालन की दुकान खोल रहे हैं, वो दुकान किराए पे ले ली, अब उनकी पर्सनल चॉइस है, जो मर्जी करें, दुकान ले ली है किराए पे, बाजार के अंदर दुकान है, जो मर्जी बेचें, मिठाई बेचें। उनको बराबर वाला बोल रहा है दुकान वाला कि यार आप ना यहाँ पे सालन की जो है ना नहीं खोलो होटल, कुछ और खोल लो। उन्होंने कहा नहीं भाई हम तो खोलेंगे। फिर आगे चार पांच लोग और आ गए, ठीक है, फिर मार्केट में से ही दो तीन लोग और भी आ गए कि नहीं ये ये नहीं चलने देंगे हम लोग। तो आप अंदाज़ा लगाएं, इसी तरह बर्ड में भी होता है, ठीक है ना, किसी का डन फेलो नहीं बिक रहा तो वो कह रहा है जी मैं तो इसको, अब वो किसी और तरफ उस चीज़ को घुमा देते हैं। तो ये ये चीज़ें इसी तरह चलती हैं। इस चीज़ों से बचने का सिर्फ सिंपल हल तरीका ये है कि भाई सिर्फ सिंपली खामोशी से अपना काम करें, ब्रीड करवाएं, ठीक है, किसी के उसमें आने की ज़रूरत नहीं है, किसी के बिला वजह के WhatsApp के ग्रुप, फलाना ग्रुप, ये किसी काम के नहीं है। इन्हीं ग्रुप के कई लोगों की डेथ हो गई है, एक की तो अभी हुई है बेचारे की, किधर किसने पूछा उसको, ठीक, कहाँ है लोग, किधर थे, कोई गया उसके घर पे? लव बर्ड लेने के लिए बंदा इस्लामाबाद से उधर कराची पहुंच जाता है, ठीक है। कोई बंदा आज़ाद कश्मीर से फैसलाबाद जा रहा है बर्ड लेने के लिए, कोई मर गया तो अभी कोई घर से दो कदम चार कदम पे नहीं जा रहा भाई। अनटिल एंड अनलेस कोई बहुत बड़ी मजबूरी हो, आपको किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम है, कोई जेन्युइन मसला है, या आपको फिर चलो समझ में आता है। वीडियो तो बना सकते थे यार, कोई वीडियो बना देता कि भाई ये भाई की डेथ हो गई है, हम बहुत ज़्यादा, उसके बच्चों को पूछ लेते, फ़ोन नहीं कर सकते थे आप? मुझे बताओ, फ़ोन नहीं कर सकते आप? तो ये इसी तरह चलते हैं, जिसका जहाँ तक फ़ायदा रहेगा वहाँ तक वो आपको ग्रुप में डालता रहेगा बस। ये पार्ट टाइम बिजनेस था यार। आप, मैं अकेला वाहिद बंदा था जो इस बात को आपको कह रहा था कि ये बिज़नेस बहुत अच्छा है, लेकिन अपनी जॉब, अपनी काम, अपनी कोई ना कोई चीज़ वो एक अलग से होनी चाहिए। ये तो बर्ड्स हैं, ठीक है, ये बर्ड्स हैं, आज दो अंडे दे रहे हैं, कल छः देंगे, उसके बाद अगर अंडे देना रोक दिए तो फिर आपके पास इतना जिगरा होना चाहिए कि आप वेट कर सकें तीन महीने। एक मिसाल दे रहा हूँ मैं आपको। तो हमेशा बातों को मिसअंडरस्टूड करके इंसान जो है ना अपने लिए प्रॉब्लम खड़ी करता है। कई लोगों को मैं जानता हूँ जिन्होंने अपनी जॉब वॉब छोड़ दी थी प्राइवेट कंपनियों से, जिसकी तीस हज़ार पैंतीस हज़ार तनख्वाह थी उसने छोड़ दी थी। उनमें से कई लोग माशाल्लाह से आज बहुत सर्वाइव अच्छा कर गए हैं, लव बर्ड के अंदर बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। कई लोग ऐसे हैं जो आज सोच रहे हैं कि रिज्वाइन कर लेते हैं यार, ठीक है। हर बंदे का अपना अपना स्ट्रेटजीज़ होता है। तो जहाँ तक बात रही बिज़नेस की, बिज़नेस हर तरह का बिज़नेस हमेशा चलता है, हमेशा चलता है। लव बर्ड का भी चल रहा है, अभी भी लोग बेच रहे हैं, अभी भी लोग ख़रीद रहे हैं, ठीक है। हर चीज़ उसी तरह चल रही है, लेकिन बात सिर्फ ये होती है माइंडसेट की। आप किसी चीज़ के तरफ आएँ ये सोच के कि ये भी मैं कर सकता हूँ। अगर आप बोलेंगे ना ये सिर्फ ये ही मैं कर सकता हूँ तो वो नुकसानदेह है ना। ये भी करने में और सिर्फ यही करने में बहुत फ़र्क है। तो जिन लोगों की माशाल्लाह से आज शॉप चल रही है already, they are very happy, enjoy कर रहे हैं फैमिली के साथ, रेस्टोरेंट पे खाना खा रहे हैं, वीडियो आ रही है, कोई क्रिकेट खेल रहा है, they are happy. क्यों हैप्पी? उनकी दुकानें हैं, सुबह जाके वो शटर खोल लेंगे। अगर उनका कोई एक आध बर्ड इस मंथ नहीं बिकता तो आ, उनके पास एबिलिटी है, उनके पास इतना दिल गुर्दा है कि वो उसको अगले महीने निकाल देंगे, वो होल्ड कर लेंगे उसको, बोलते हैं सही है इस महीने नहीं बिका अगले महीने बिक जाएगा। वो अपनी दुकान का शटर ऊपर करते हैं और वहाँ उनकी माहाना इनकम है। उनमें से कुछ लोग जॉब पे चले जा रहे हैं, शुरू से गवर्नमेंट जॉब है उनकी, वो जा रहे हैं, उनको लव बर्ड की बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं है। तो इसलिए उनका अगर इस महीने नहीं बिक रहा तो अगले महीने बिक जाएगा। आप लोगों को सिर्फ मैं एक अकेला था जिसने ये बोला कि लव बर्ड रखो, जितना मर्जी पैसा लगाओ, लेकिन आप अपनी जॉब कभी मत छोड़िएगा, अपना करियर कभी मत छोड़िएगा, ठीक है। वो तो ज़ाहिर सी बात है, ऑब्वियसली आपको करना भी नहीं चाहिए। हर चीज़ को ट्राई करें, हर चीज़ को एज अ बैकअप बनाएं, ठीक है। आज अभी आप देख रहे हैं कितनी कितना एक्सपेंसिव दौर है इस वक्त, जो बंदा परचून की दुकान लगा के बैठा है किसी ना किसी ताक में कि अगर मुझे थोड़े बहुत मतलब इतना हो जाता है कि मैं एक कपड़े की भी दुकान खोल लूँ या मैं कोई एक चिप्स का स्टॉल लगा लेता हूँ अपनी दुकान के आगे, तो वो जब वो ढूंढ रहा है, चांसेस ढूंढ रहा है और एक के बाद एक बैकअप बनाने का सोच रहा है, तो what does it mean? It means कि आपका बैकअप होना चाहिए। ऐसी हवाई रोज़ियाँ या किसी हवाई चीज़ पे डिपेंड करने लग जाना, किसी ने बस दो चार आपके पास पैसे आ गए, आप आप खुश हो गए कि चलो मेरे को खाने को खाने को मिल जाएगा मेरे को यहाँ से, तो ये चीज़ें आपको टेम्परली तो चल जाएगा। आप ये सोचें अभी तो ये चल रहा है, कल क्या होगा, परसों क्या होगा, ये चीज़ सोचनी चाहिए हमेशा। इवन के अगर आप सिर्फ गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं और लव बर्ड नहीं रख रहे तो आपको लव बर्ड भी रखने चाहिए। मैं तो ये यहाँ तक कहूँगा, कोई बंदा गवर्नमेंट जॉब कर रहा है ना अगर और सिर्फ गवर्नमेंट जॉब पे ही चल रहा है, तो उसको चाहिए लव बर्ड में इन्वेस्ट करे। लव बर्ड में दिल नहीं करता, जिस चीज़ में दिल करता है वहाँ पे इन्वेस्ट करे। क्यों? क्योंकि कोई भी एक चीज़ इस वक्त ऑल ओवर the Pakistan, सिर्फ कोई भी एक चीज़ जो है ना उस पर गुजारा हो ही नहीं सकता। जैसा कि आप जानते हैं ब्रीडिंग सीजन आ चुका है। अगर आप में से किसी को बर्ड्स के लिए ब्रीडिंग मल्टीविटामिन्स चाहिए तो आप ऑर्डर पर मुझसे मंगवा सकते हैं। मैं all over the Pakistan supply करता हूँ। ऑर्डर करने का तरीका बताता हूँ, पहले सुन लें मेरे पास क्या क्या चीज़ें हैं। हमारे पास ब्रीडिंग मल्टीविटामिन है, calcium plus vitamin D liquid है, प्रोटीन लिक्विड है हमारे पास, इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं हमारे पास, गर्मी बहुत ज़्यादा है, बर्ड्स को इलेक्ट्रोलाइट्स की ज़रूरत पड़ती है, तो ये भी आपको हमारे पास से मिल जाएंगे। बच्चों को चिक्स को बचाने के लिए डॉक्सीसाइक्लिन का इस्तेमाल किया जाता है, ये भी आपको हमारे पास से मिल जाएगी। और खाली चिक्स को बचाने के लिए नहीं, ये सेहतमंद बर्ड्स को दी जाती है। अपने पूरे सेटअप पे छः दिन का कोर्स करवाया जाता है हर महीने, तो ये बहुत अच्छी होती है। और कोई बर्ड बाहर से लाए तो उसको भी आ, समझ लीजिए जरासीम से पाक करने के लिए या बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर वो अपने साथ लाया है उसको ख़त्म करने के लिए भी यही छः दिन का कोर्स करवाया जाता है डॉक्सीसाइक्लिन का। अब अगर कोई बर्ड बीमार हो चुका है, कोई बीमारी आ गई है, मिसाल के तौर पे नज़ला, खांसी, मोशन, बुखार या सोकड़े की बीमारी हो रही है, आंखें सूज रही हैं, बर्ड कमज़ोर हो रहा है, तो ऐसे वायरल में वायरल लगने के बाद हार्ड एंटीबायोटिक का इस्तेमाल किया जाता है, ये भी आपको हमारे पास से मिल जाएगी। एंटी लाइसिस स्प्रे, जो जुओं के लिए परिंदों के ऊपर स्प्रे मारा जाता है, उनकी जुएं खत्म हो जाती है लेकिन परिंदे को कुछ भी नहीं होता, ये भी आपको मेरे पास से मिल जाएगी। और एक ऐसा प्रोडक्ट है जो मेरा अपना बनाया हुआ है, हैंड फीड है ये, और सिर्फ हैंड फीड नहीं है, हैंड फीड होने के साथ साथ ब्रीडिंग बूस्टर भी है। ये सॉफ्ट फूड के ऊपर छिड़क कर देंगे तो ये ब्रीडिंग बूस्टर बन जाएगा। बाकी हैंड फीड के तौर पर आप अपने लव बर्ड को कराएं, कॉकटेल को कराएं, रिंग नेक को कराएं, बेफिक्र होकर आप करवा सकते हैं। हैंड फीड करवाने वाले इंजेक्शन और उसके आगे लगने वाली स्टेनलेस स्टील की नोजल्स, ये भी आपको हमारे पास से मिल जाएंगी। ऑर्डर करने का तरीका क्या है, इनमें से कोई भी चीज़ चाहिए उसका नाम लिखकर सेंड कर दीजिए मुझे मेरे WhatsApp के ऊपर। मेरा WhatsApp का नंबर है zero three two seven two three one double zero four zero. इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक ठोको, चैनल को सब्सक्राइब। अल्लाह हाफिज़।